हाय दोस्तों, मैं धर्मेंद्र मोजित्रा आप सभी का स्वागत करता हूं gujarati chess zone में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी ओपनिंग्स ब्लैक की ओर से जो सामने वाले को सरप्राइज करके रख देगी। और चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूं। आप हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक भी कीजिए और हो सके तो अपने ग्रुप में शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। रुई लोपेज का एक ऐसा वेरिएशन, बहुत सारे वेरिएशन है रुई लोपेज में, तो मैं वन बाय वन आपको बताने वाला हूँ कि रुई लोपेज में कितने वेरिएशन है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्लीमैन डिफेंस, जिसमें वाइट खेलता है e4, e5, knight f3, knight c6, bishop b5। यहाँ पे जनरली दोस्तों a6 famous move है, लेकिन हम a6 के बजाय f5 करते हैं तो ये हो जाएगा स्लीमैन डिफेंस। तो f5 के बाद वाइट रिप्लाई देता है knight c3, pawn takes pawn, knight takes pawn. उसके बाद d5, d5 में वाइट नाइट क्रॉस e5 करता है, pawn takes knight, knight takes knight discover की थ्रेट है। यहाँ पे आपको queen g5, attack on b5 bishop और g2 double attack है। तो वाइट रिप्लाई देगा c4, knight f6, knight takes a6 discover check. यहाँ पे c6 करना है, knight takes c6, pawn takes knight, bishop takes और king f7, after bishop a8 queen takes. अब रुक को फोर्स मूव है, रुक f1। उसके बाद आपको खेलना है bishop h3, queen e2, force reply है। उसके बाद bishop c5, bishop check, knight takes, pawn takes, rook e8। अब यहाँ पे दोस्तों सपोज वाइट ने a4 खेला जो पास पॉन करने के लिए, और आफ्टर बिशप g4 यहाँ पे वाइट को रिजाइन करना ज़रूरी है, क्योंकि अब वाइट के हाथ में गेम बिल्कुल नहीं है, क्योंकि क्वीन के पास पूरा स्क्वायर छोड़ने के अलावा, जैसे कि queen c4, queen f3 unstoppable checkmate आ रही है यहाँ पे, क्योंकि क्वीन c2 तो क्वीन e2 checkmate. तो दोस्तों ये है हमारे पहला वेरिएशन। दूसरा देखते हैं कोजियो डिफेंस, सॉरी कोजियो डिफेंस क्या है, वही भी रुई लोपेज का वेरिएशन है। e4, e5, knight f3, nc6, bishop b5। यहाँ पे ng e7 ये ज़्यादा फेमस है। कोजियो डिफेंस किसने खेला है ज़्यादा, तो लियोन आरोनियन की गेम्स आप सर्च कर सकते हो, जिसमें उसकी फेवरेट मूव्स है कोजियो डिफेंस। तो ng e7 के बाद वाइट खेलता है नाइट c3, और जनरली c3 और d4 also playable है। तो नाइट c3 के अगेंस्ट रिप्लाई देना है g6, फिर वाइट खेलेगा d4, यहाँ पे e cross d4, knight cross d4, उसके बाद बिशप g7, bishop E3, फिर कैसल। अगर वाइट अर्ली अटैक करता है H4 तो ये ज़्यादा इफेक्टिव मूव नहीं है, यहाँ पे आप सिंपल D5 करके सेंटर ब्रेक करके खेल सकते हो। तो दोस्तों ये थी कोजियो डिफेंस। हम देखते हैं third line Steinitz defence. Steinitz defence भी फेमस है। E4, E5, knight F3, knight C6, BB5, ये सारे रुई लोपेस के ही वेरिएशन है। BB5, knight F6, यहाँ हम ब्लैक से नाइट F6 करके खेलते हैं, वाइट खेलता है castle, D6, D4, E takes D4, knight takes D4, उसके बाद बिशप D7, night pin हो चुका है और दो दो अटैक आए तो BD7 force move है। नाइट C3 develop करेगा, bishop E7, F4, early attack, यहाँ पे आप कैसल कर सकते हो। F4 F5 से कोई डरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। कैसलिंग के बाद पूरी गेम कंट्रोल में होती है। Bishop E3, queen E8, knight takes C6, bishop takes C6, bishop D3, queen D7, इस प्रकार आप डेवलप करके खेल सकते हो। चलिए दोस्तों फोर्थ वेरिएशन देखते हैं। यहाँ पे fourth variation classical defence, E4, E5, Nf3, Nc6, bishop B5, bishop C5, ये है classical variation. C3 centre control के लिए C3, यहाँ पे F5 थोड़ा सा पहले वाले वेरिएशन में ये कन्वर्ट हो रहा है। F5 के बाद में वाइट खेलेगा D4, F cross E4 counter attack कर सकते हो आप। Bishop cross C6, D takes C6, N cross E5, bishop D6, queen H5 check, queen H5 check. इसमें आपके पास एक ही मूव है, G6, knight cross G6, knight F6, counter attack on queen, queen H4, rook G8, उसके बाद knight E5, rook takes G2, Bishop G5, bishop cross E5, D cross E5, bishop G4, ये एक सरप्राइज मूव है। क्वीन D1 checkmate की थ्रेट है। तो दोस्तों ये है क्लासिकल वेरिएशन। उसके बाद हम देखेंगे नया variation Berlin defence. Berlin defence आप सबको पता ही होगा कि जब मैग्नस कार्लसन और वर्ल्ड चैंपियन विश्वनाथन आनंद के बीच में जब पहली वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई थी, उन दोनों के बीच वाली जो गेम, तो उसमें ज़्यादातर बर्लिन डिफेंस गेम खेली गई थी। कार्लसन की ओर से ज़्यादातर बर्लिन डिफेंस गेम खेली गई थी। तो वह बर्लिन डिफेंस क्या है वो हम देखते हैं। E4, E5, knight F3, knight C6, bishop B5, Nf6, D4, knight cross E4, D cross E5, bishop E7, white castle, black castle, Re1, D5, C4, bishop E6, queen E2, A6, C cross D5, bishop cross D5, bishop C4, knight C5। तो दोस्तों ये है बर्लिन डिफेंस। लेकिन कार्लसन और आनंद के बीच में कुछ मूव्स चेंज हुए थे और उस टाइम की गेम सर्च करके आप देख सकते हो कि बर्लिन में उन्होंने क्या किया था। उसमें बहुत सारे गेम्स में कैसल भी नहीं हुआ है ब्लैक का और किंग डिस्टर्ब होके खेला था सामने से जानबूझ के। तो दोस्तों ये थी आज की रुई लोपेज की अलग अलग वेरिएशंस। एक्सचेंज वेरिएशंस क्या है, सिंपल खेलना है अगर आपको एक्सचेंज वेरिएशन तो आप वो भी खेल सकते हो, जैसे कि E4, E5, knight F3, Nc6, bishop B5, A6, bishop takes C6, D takes C6 और कैसल। यहाँ पे नाइट क्रॉस E4 possible नहीं है, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा कि क्यों नाइट क्रॉस E4 possible नहीं है, नाइट क्रॉस E5। तो यहाँ पे black F6, D4, bishop G4, D cross E5, queen D1, rook D1 और F cross E5। तो ये था हमारा एक्सचेंज वेरिएशन। तो ये रुई लोपेज के अलग अलग वेरिएशन। स्टेनिश डिफेंस भी आपको बता रहा हूँ। स्टेनिश डिफेंस क्या है? स्टेनिश डिफेंस में E4, E5, knight F3, N C6, bishop B5, उसके बाद A6, bishop A4, D6, D4, B5, bishop B3 और knight cross D4, knight cross D4, pawn takes D4। तो ये था स्टेनिश डिफेंस। रुई लोपेज में आप बहुत सारे तरीके से खेल सकते हो, यही आपका फ़ायदा है ब्लैक की ओर से। मोलर डिफेंस, ये गैरी कास्पारोव पहले मोलर डिफेंस खेल रहे, कुछ गेम्स में खेले हैं। यहाँ दिखा रहा हूँ मैं E4, E5, knight F3, knight C6, bishop B5, A6, bishop A4, bishop C5, white castle, knight F6, C3, bishop A7, D4 attack से बचने के लिए RE1, knight G4। अब यहाँ पे F2 पे भी टारगेट है, D4, E takes D4, C takes D4, knight cross D4। ये एक surprise shocking move. After knight cross D4, queen H4 with double attack on F2 और H2। तो ये मोलर डिफेंस है। ऐसे बहुत सारी ओपनिंग्स है दोस्तों रुई लोपेज में। मार्शल अटैक, इसके बारे में मैं आपको मेरे अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत ही डीप में मार्शल अटैक है, तो सेंटर अटैक भी बोलते हैं उसे। मार्शल अटैक के बहुत सारे वेरिएशंस है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो तब तक आप मेरे चैनल में सब्सक्राइब करके रखें ताकि मेरे हर एक वीडियो की अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय गुजरात।